लिम्बडी विधान सबाब बैठक पर योजाईली पेटा चुकणी मा भाजपना किरिट सी राणाए पोताना कॉंग्रेसी हरीफ चेतन खाचर ने कार्मी हारा पीछे भाजपना उमेदवार किरिट सी हे विजय बात कॉंग्रेस पर प्रहार करया हता तेमज भाजपना सवनो साथ सवनो विकास मंत्रने आगर धपावी जन सेवा करवानू वचनाप्यू हतू किरिट सी हे साथेज कॉंग्रेस ना नित्रुत्व सामेपन आकरा प्रहार करया तेमने कहूं हतू के जनता एक कॉंग्रेस ना तमाम आरोप प्रतियारोप ने नकारी दिधाशे आने जनता जनार्दने भाजपने फरीब विजय अपावी ने भाजपनी विकासनी रणनीती मा पोतानी सहमती दर्शावी शे तो सुरेंद्र नगननी लिम्बडी बैठक उपर भाजपनी भव्य जीत थे लिम्बडी मा भाजपना उमेदवार किरिट सी राणा 31,514 मतोनी सरसाई साथे विजय बन्या आ साथे ज किरिट सी तेमनी भवान भरवाड सामे अगाव मनेली हार नो जीत मिडवी ने रेकोर्ड बनावियो छे अहीं कॉंग्रेस ना धारा सभ्य सोमा गांडा पटेले राजिनामू आपी देदा चुकनी योजाई हती चेमा किरिट सी नी मत गणत्री मा पहला थी जीत निश्चित मानवा मावी रही हती जरेके कॉंग्रेस ना उमेद्वार चेतन खाचरे हार भाडवानो बारो आवयो छे जो के आ दर्म्यान भाजपना उमेद्वारे भाजपना कारे करो अने सरकार ना कामने जीत नो श्रे आपयो जरेके कॉंग्रेस उमेद्वारे सतत प्रजा वच्चे रहवानो बाईदो करो लिम्बडी विधान सभा बैठक पर पेटा चुटणी मा भाजपना उमेद्वार सामे कॉंग्रेस ना उमेद्वार चेतन खाचर नो पराजए थहो शे जो के चेतन खाचरे पोता नी हार नो स्विकार करयो आने हम्मेशा जनता नी पड़के रहवानू वचनापी ने मैदान नहीं छोड़वानी पन वाद करी जो के हार पाचर ना कारणों माटे मनोमन्थन करवानी पन तेवो ए वाद करी, चेतन खाचरे पराजे बाद पत्रकारों साथे नी वादचीत मा कहूं हतूं के आप पराजे माटे पार्टी नहीं, पन क्याक ने क्याक तेमना द्वारा रही गएली उणपो जवाबदार छे। तेमने कहूं हतूं के तेवो आगामी वखते बम्णा जोर साथे मैदान मा उतर्शे, तेवो मैदान छोडीने क्याई जवाना न थी, अने जनता गमे त्यारे पोतानी समस्या साथे तेमनी साथे आविशके छे। अने भाजपना उमेद्वार ब्रिजेश मेर्जानी जीत्ते ही हती, अने कॉंग्रेस ना जनती पटेल हार्या हता। गुजरातनी विधान सभानी मोर्बी बैठक पर भाजपे कॉंग्रेस मा थी आयाती उमेद्वार ब्रिजेश मेर्जाने टिकेट आपी हती, परन्तु कॉंग्रेस नो गढ़ मनाती आप बैठक पर भाजप नहीं पावे, तेवो शरुआतना पेटा छुटनीना परिणामों मोर्बी बैठक पर भाजपना उमेद्वार ब्रिजेश मेर्जा पाचर चाली रहाता, तेवो शरुआत्मा मोर्बी बैठक पर कॉंग्रेस नो गोडो विन्मा छे तेवो लाग्यू हतु। आठ माथी आएक मात्र बैठक एवी हती जिया भाजपना उमेद्वार पाचर चाली रहाता, बाकी दी साथ बैठको पर भाजपना उमेद्वारों जीत तरफ आगणवधी रहाता, जो के आखरे मोर्बी मापन कमण खिल्यू शे। अम्रेली नी प्रतिष्ठित धारी विधान सभाब बैठक पर नी पेटा चुठणी मा भाजपना उमेद्वार जेवी काकडियाए, कॉंग्रेस ना उमेद्वार ने कार्मी हार आपीछे। काकडियाए जीत बाद मततारूनों आभार मानवानी साथे कॉंग्रेस पर बाक प्रहार कर्या। पक्षपल्टू गद्दारो जेवा आरोपोने जनताय नकारी दिधाचे, अने तेमने भाजपने विजईनी भेटा पीछे। तेवो जनताना प्रश्णोंने आगलवधार शे, तेम पन तेवो एजणावी। आ तरफ अम्रेलीनी धारी बेठ कुपरपन कॉंग्रेस नी हार थही छे। तेरे कॉंग्रेस ना उमेद्वार सुरेश को टड़ियाए हार नो स्विकार करयो। साथे ज कहूं के अमे जनता समक्ष जे मुद्दा उठाव्या, तेना करता विपरित परिणा माव्याशे। जेने लेने पक्ष मन्थन करशे। काकड़ियाए कहूं हतू के तेओ मत दाताओ ये आपेला निर्णैनु सन्मान करेशे, आने पार्टी ने शा माटे पराजे मुद्धियों तेना कारणू नी समिक्षा करवा मावशे। तेमने कहूं हतू के तेओ कदाच सरकार ना दोशों ने सारीरीते उठावा माव निश्वण निवड़ा हता, अने ते कारणेज कॉंग्रेस नी हार थेई शे। तो बोटादनी गढ़डा बैठकु परपन के सर्यों लहरायो शे। अहीं भाजपना उमेदवार आत्मराम पर्मारे बाजी मारी शे औने कॉंग्रेस ना उमेदवार मोहन सोलंकी ने पच्छडा आठापी शे। आत्मराम पर्मार 24,020 मतों नी सर्साई साथे विजेता बन्या तेमने आ भव्य जीत नो श्रे कारे करो अने सरकार ना काम ने आपयो। तो कॉंग्रेस ए उमेदवार मोहन सोलंकी ये हार नो स्विकार कर्यो हतो। गडडानी अनामत बैठक पर बन्य उमेदवार वच्चे सारो जंग जुआ मलो। जो के आनते कॉंग्रेस ना खाता मा हार आवी छे। डांग बैठक पर पेटा चुटणी मा भाजपना उमेदवार विजे पटेलनी जीत थे। अने साहीट हजार पंचानू मतो थी डांग नी बैठक विजे पटेले जीतिली धीशे। तो कॉंग्रेस यु मेदवार सुर्यकांद गावित नो कार्मोप पराजे थवोशे। मत गणत्री ना 36 राउंड ना अंते भाजपने कुल 4,006 मत मल्या। जरके कॉंग्रेस ने 33,911 मत मल्या हता। भारतिय ट्राइबल पार्टी एक मजबूत त्रीजा पक्षतरी के उभरी हती। बीटीपी ने कुल 1,234 मत मल्या। आउपरांद कुल 1,35,008 मत पई की 2,949 मत नोटा मा गया हता। जेमा बैलेट पेपर उपर मतदान करनार 1462 सरकारी अधिकारियों मा थी 20 मत नोटा ने आपया हता। भाजपना उमेदवार विजय पटेले पोतानी जीत नोश्रे जनता ने आपीने कार्यकरोनों आभार माने। तो डांग बैठक पर पेटा चुटनी मा कॉंग्रेस ना उमेदवार सुर्यकांद गावितनी कार्मी हार थाईचे। त्यारे हार बाद सुर्यकांद गाविते कबुलात करी के तेओए महनप करी हती परन्तु योग्या फळ न मल्यू। जोके हार बाद तेओए मनोमन्थन करवानी बाद करी सुर्यकांद गावितने चुटनी टिकिट अपाई त्यारेज किटलाक स्थानिक कॉंग्रेसी कारे करों मा विरोध जोवा मल्यू हतो जोके कॉंग्रेस मोवडी मंड़े आ विरोधनी परवा करया बिना टिकिट आपी ह भाजपना उमेद्वार ने विजई बनावा डांग ना मत दाताओए राजनी भाजप सरकार नी विकास नी निती ने पोतानू समर्थन आपनू हवानू मनाई रहूँछे अबडासामा भाजपे इतिहास रच्यों छे भाजपना उमेद्वार प्रद्यूमन सी जाड़े जाए 31 समा राउन बाज 36928 मते विजई बन्या अबडासा लखपत अने नखत्राना तालुकामा भाजपने जंगी लीड मडी शे अबडासा भैठक पर 10 उमेद्वार उपाईकी ना भाजपना प्रद्यूमन सी जाड़े जाए शरुआत्ती लीड बनावी राखी हती अने 37928 मते जीत मिलवी जरे कॉंग्रेसना डॉक्टर शांतिला सेंगाणी ने अपक्ष उमेद्वार हनीफ बावा पेडियार वे बरा अबडासामा भाजपना कारेकरों ए ढोल नगारा साथे उजवनी करी प्रद्यूमन सी जाड़े जानी जंगी बहुमती थी जीत थता कारेकरों मा अनिरू उच्सा बलसाट जिल्लानी कप्राडा विदान सभा बैठकनी पेटा चुक्रणी मा भाजपना उमेद्वार जीतू चौधरी नो एतिहासिक विजए जीतू चौधरी चेतारी सदार थी प्रद्धारे मतनी जंगी लीड थी जीत्या कप्राडा मा कॉंग्रेस ना उमेद्वारे पुतानी हार स्विकारवाने बदले भाजप पर प्रहार करया भाजपे रुप्या आपी ने मत खरीद्या होवानों आक्षे बाबू वरठाय करो